सो गाइस, आज के इस वीडियो में जो है हम कंपाउंडिंग करने वाले हैं और कंपाउंडिंग के अंदर जो है मैं टेन डॉलर से हंड्रेड डॉलर बनाने वाला हूँ, ठीक है। तो उसके लिए मैं एक एक चीज़ आपको ध्यान से बताते जाऊँगा और आपको भी जो है इस वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखना है, कोई भी पार्ट मिस नहीं करना है, ताकि आप भी जो है ईजिली कंपाउंडिंग कर पाओ और आप सीख पाओ कि आप किस तरीके से कंपाउंडिंग कर सकते हो, ठीक है, जिससे कि आपका लॉस भी रिकवर होगा और आप जो है प्रॉफिट में भी आओगे। तो इसलिए मेरी आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि वीडियो का कोई भी पार्ट मिस नहीं करना, क्योंकि मैं जो भी ट्रेड प्लेस कर रहा हूँ आपको वो ट्रेड बहुत ही ध्यान से देखनी है। और साथ ही साथ अगर आपने अभी तक मेरा Telegram चैनल चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो ये रहा मेरा Telegram चैनल, अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो जाके ज्वाइन कर लो। यहाँ पे जो मैं hundred percent sure shot sure shot signals देता हूँ, प्लस कंपाउंडिंग सेशंस भी लिया करता हूँ। तो उसके लिए जो आपको नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहाँ से मेरा Telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हो। तो जाओ जल्दी जल्दी मेरे टेलीग्राम पर भी आ जाओ, जिससे कि आप जो है रेगुलर प्रॉफिट कर पाओ, ठीक है। तो चलो यार अब वीडियो को शुरू करते हैं। सो, जैसा कि अभी आप देख पा रहे होंगे मेरे लाइव अकाउंट में अभी जो है टेन डॉलर बैलेंस है और ये बहुत ही जल्दी हंड्रेड प्लस डॉलर्स होने वाला है, क्योंकि हम यहाँ पे जो है कंपाउंडिंग करने वाले हैं। तो इसके लिए सबसे पहले मैं market को थोड़ा सा एनालाइज कर लेता हूँ कि कहाँ पे market ट्रेंडी है और कहाँ पे market स्टक है। अगर market कहीं पे स्टक होगा तो हम वहाँ पे अपनी ट्रेड प्लेस नहीं करेंगे, हम सिर्फ और सिर्फ ट्रेंडी market में अपनी ट्रेड प्लेस करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हमने जो है अभी ऑड यूएसडी ओटीसी का चार्ट ओपन कर लिया है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ऊपर एक रेजिस्टेंस लेवल आपको दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले मैं यहाँ से एक हॉरिजॉन्टल लाइन ले लेता हूँ। तो हॉरिजॉन्टल लाइन लेने के बाद आपको जो है इस हॉरिजॉन्टल लाइन को कुछ यहाँ पे कुछ इस तरीके से प्लेस कर लेना, ठीक है। अभी आपको एक चीज़ ध्यान देनी होगी, अगर जो हमारी अभी ग्रीन candle क्रिएट हो रही है, अगर ये इसने ब्रेकआउट दे दिया हमारी हॉरिजॉन्टल लाइन को, तो हम जो है ग्रीन के लिए ट्रेड प्लेस करेंगे। अगर ये नीचे क्लोज हुई, हॉरिजॉन्टल लाइन के नीचे क्लोज हुई, तो हम रेड के लिए ट्रेड करेंगे। तो जैसा कि अभी आप देख पा रहे होंगे ये नीचे ही क्लोज हो रही है, तो यहाँ पे हमने जो है डाउन के लिए ट्रेड प्लेस कर दी है। तो चलिए अब देख लेते हैं ये ट्रेड विन होती है या लूज होती है, ठीक है। ओके, सो यहाँ पे जो है candle की फ्लक्चुएशन जो है वो थोड़ी सी स्कैरी है। अब स्कैरी क्यों है, जब भी candle ज़्यादा मूव करती है अप डाउन अप डाउन, तो वहाँ पे थोड़ा सा हमें अंदर से भी डर लगता है और market भी वहाँ पे थोड़ा सा बैड होने के सिग्नल्स देता है। तो यहाँ पे इसकी जो है फ्लक्चुएशन तो तेज़ है, बट हमें थोड़ा सा बिलीव है क्योंकि हमने जो है market को जिस तरीके से एनालाइज किया है वो परफेक्टली एनालाइज किया है। तो अभी हमारी ये ट्रेड का विन होना हंड्रेड परसेंट बनता है। तो चलिए वेट कर लेते हैं। तो यहाँ पे अभी कुछ फाइव सेकेंड्स बचे हुए हैं। ओके, जो है candle हमारे ही डायरेक्शन में जा रही है और ये आप अभी आप देख पा रहे होंगे हमने जो है अपनी फर्स्ट ट्रेड विन कर ली है, मतलब कि हमारी फर्स्ट स्टेप कंपाउंडिंग डन हो चुकी है, ठीक है। तो अभी आप मेरे अकाउंट में देख रहे होंगे अठारह डॉलर हो चुके हैं। तो अभी आप देखिए अब जो है हम जो है नेक्स्ट नेक्स्ट ट्रेड ढूंढते हैं, नेक्स्ट कंपाउंडिंग करते हैं, मतलब कि सेकेंड स्टेप कंपाउंडिंग की तरफ बढ़ते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले मैं market में देख लेता हूँ। यहाँ पर मैं यूरो ऑड का चार्ट ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पे कुछ दिखाई दे रहा है तो लाइक देखिए, आप अगर कंपाउंडिंग करने जा रहे हैं तो आप सोचो कि आप तुरंत तुरंत कर दो सब पे, मतलब कोई भी market में मिल जाए और वहाँ पे आपको फट से ट्रेड मिल जाए, तो ऐसा नहीं करना है मेरे भाई। आपको जो है यहाँ पे थोड़े से पेशेंस की ज़रूरत पड़ेगी। तो अभी आप देख पा रहे होंगे मैं किस तरीके से ट्रेड्स ढूंढ रहा हूँ कि मुझे कहीं पे भी कोई भी ट्रेड मिल जाए, जिससे कि जो है मैं ईजीली जो है अच्छे से ट्रेड कर पाऊँ और मैं जो है अच्छा खासा पैसा बना पाऊँ। मतलब कि सेकेंड स्टेप कंपाउंडिंग जो है मेरी भी, वो भी जो है सक्सेसफुल रहे। तो इसके लिए मैं जो है पेशेंस के साथ ट्रेड करूँगा, ना कि जल्दी जल्दी, ठीक है। तो आपको भी सेम यही चीज़ अप्लाई करनी है, आपको पेशेंस के साथ ट्रेड करना है। अगर आप पेशेंस के साथ ट्रेड करोगे तो आपकी ट्रेड हंड्रेड परसेंट विन होगी, ठीक है। तो यहाँ पे काफ़ी देर तक ढूँढने के बाद हमें ए यू डी सी ए डी में एक ट्रेड दिखाई दे रही है और यहाँ पे भी एक वही सेम रेजिस्टेंस का लेवल बना हुआ है। तो यहाँ पे मैंने एक हॉरिजॉन्टल लाइन लिया है और यहाँ पे कुछ इस तरीके से ऊपर इसे प्लेस कर दिया और सेम कंडीशन अभी भी अप्लाई करना है। अभी जो है आपको जो मैंने रेजिस्टेंस लेवल जो हॉरिजॉन्टल लाइन आपको ड्रॉ करके बताई है, अगर ये candle जो अभी क्रिएट हो रही है, अगर ये candle उसको ब्रेकआउट दे देती है, उस हॉरिजॉन्टल लाइन को ब्रेकआउट दे देती है अपसाइड, तो हम जो है अपसाइड अपसाइड डायरेक्शन में ट्रेड प्लेस करेंगे, यानी कि ग्रीन candle के लिए ट्रेड प्लेस करेंगे। अगर ये candle उससे नीचे क्लोज होती है, यानी कि वो हमारा रेजिस्टेंस जो लेवल है जहाँ पे मैंने हॉरिजॉन्टल लाइन क्रिएट की है उससे नीचे क्रिएट होती है, तो हम जो है रेड candle के लिए ट्रेड प्लेस कर लेते हैं। तो चलिए पहले हम वेट कर लेते हैं। अभी जो है हमारे पास एट सेकेंड्स बचे हुए हैं, थोड़ा सा टाइम और बचा हुआ है, five seconds, four seconds, three seconds. तो अभी जो है मैं डाउनवर्ड हाँ डाउन के लिए मैं यहाँ पे ट्रेड प्लेस कर देता हूँ, क्योंकि मुझे यहाँ पे भी श्योर हो चुका है कि यहाँ पे जो है हमारे रेजिस्टेंस को जो है ये वाली candle ने क्रॉस कर ही नहीं पाया। तो यहाँ पे मैं जो है श्योर हो चुका हूँ कि अब जो है ये candle सिर्फ और सिर्फ ग्रीन रेड बन सकती है। तो चलिए इसका भी हम वेट कर लेते हैं कि ये ट्रेड हमारी विन होती है या नहीं होती है, हमारी सेकेंड स्टेप कंपाउंडिंग जो है सक्सेसफुल रहती है या नहीं रहती है। तो आपको भी कुछ इसी तरीके से पेशेंस रख रख के ट्रेड करते जाना है, करते जाना है, तो आपका लॉस भी रिकवर होगा, प्रॉफिट में भी आओगे, ठीक है। तो अभी हमारे पास यहाँ पे कुछ ट्वेंटी नाइन सेकेंड्स बचे हुए हैं। ओके ओके, अभी तो जो है ट्रेड हमारे अगेंस्ट में जा रही है, कोई बात नहीं। अ, अगर हमारा जो है जो हमने जिस भी प्राइस एक्शन को फॉलो किया है, अगर वो हमारा सही है तो ट्रेड अगर अगर गलत भी चली जाती है तो उससे हमें इतना ज़्यादा मतलब डीमोटिवेशन नहीं आता हमारे अंदर। बट फिर भी ये ट्रेड हमारी जो है हंड्रेड परसेंट विन होनी चाहिए। अभी तो हमारे डायरेक्शन में नहीं है। Okay okay okay, three two one, okay win. तो हमारी सेकंड स्टेप कंपाउंडिंग भी जो है डन हो चुकी है। अभी हमने जो है सेकंड स्टेप कंपाउंडिंग भी जो है सक्सेसफुली विन कर ली है। तो अभी जो है आप देख पा रहे होंगे मेरा जो है बैलेंस हो चुका है थर्टी फाइव डॉलर। ओके, तो अभी आप मेरा बैलेंस देख रहे होंगे, अभी मेरा बैलेंस जो है थर्टी फाइव डॉलर हो चुका है। तो अभी जो है हम बढ़ते हैं थर्ड स्टेप कंपाउंडिंग की तरफ, ठीक है। तो उसके लिए भी सेम चीज़ आपको फिर से अप्लाई करनी है, आपको अपने माइंड के अंदर पेशेंस रखना है और पेशेंस के साथ आपको market को एनालाइज करना है और एनालाइज करने के बाद आपको जो है एक अच्छी ट्रेड ढूंढना है, देन आपको जो है अपनी ट्रेड प्लेस करना है। तो मैं भी सेम चीज़ कर रहा हूँ, अभी market को एनालाइज कर रहा हूँ। यहाँ पे मैं गया हूँ यूरो जीबीपी के ओटीसी, ओटीसी के चार्ट पे, देख लेता हूँ यहाँ पे कोई ट्रेड बन रही है क्या। ओके, यहाँ पे नहीं नहीं, ये कोई मतलब ट्रेंडी market नहीं एक तरीके से। ओके, लाइक यहाँ पे कोई ट्रेड, नो नो नो, यहाँ पे भी कोई ट्रेड नहीं बन रही है। तो चलिए कोई बात नहीं, हम किसी और चार्ट पे देख लेंगे। यहाँ पे ओके ओके, नहीं नहीं, तो यहाँ पे यूरो जीबीपी का चार्ट, ओके, यहाँ पे भी कोई ट्रेड नहीं है। तो हमें थोड़ा सा पेशेंस रखना है, वही चीज़ मैं आपको समझाना चाहता हूँ कि आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना है। तो पेशेंस के साथ आप ट्रेड करोगे तो आपको ज़रूर से ज़रूर ट्रेड मिलेगी। ओके ओके, तो चलिए यहाँ पे मैंने यूरो एयूडी का चार्ट ओपन कर लिया। ओके, तो यहाँ पे हमें एक ट्रेड दिखाई दे रही है, आपको भी शायद ये ट्रेड समझ में आ गई होगी कि मैं किस तरीके से यहाँ पे ट्रेड प्लेस करने वाला हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने एक हॉरिजॉन्टल लाइन को लिया, देन यहाँ पे जो है मैंने इसको प्लेस किया, क्योंकि आप बैक में देख रहे होंगे यहाँ पे कुछ लेवल्स बने हुए हैं, पीछे आपको दिखाई दे रहे होंगे ये कुछ लेवल्स बने हुए हैं। तो अभी हम सेम सेम चीज़ अप्लाई करेंगे यहाँ पे भी। आपको करना क्या है, देखना क्या है, ये जो रेड candle क्रिएट हो रही है, अगर ये इस हॉरिजॉन्टल लाइन के नीचे क्रिएट होती है तो हम रेड के लिए ट्रेड प्लेस करेंगे, अगर ये इससे ऊपर क्रिएट होती है तो हम ग्रीन के लिए ट्रेड करेंगे, ठीक है। तो अभी सेकेंड सेवन सेकेंड्स बचे हुए हैं, अभी तक ये हॉरिजॉन्टल लाइन के नीचे ही है, तो अगर नीचे रही तो हम डाउन के लिए ट्रेड प्लेस करेंगे। ओके, तो यहाँ पे हमने एक ट्रेड जो है डाउन के लिए ट्रेड प्लेस कर दी है। यहाँ पे हमारी ट्रेड जो है थोड़ी सी लेट प्लेस हुई है, बट कोई बात नहीं, हमारा जो है प्राइस एक्शन और हमारी जो प्रिडिक्शन है वो अगर सही रही तो हमारी ट्रेड ये ज़रूर से ज़रूर विन होगी। तो अभी तो जो है ये candle हमारे ही डायरेक्शन में जा रही है, मतलब कि हमने जिस डायरेक्शन में इस ट्रेड को प्लेस किया है, मतलब कि रेड के लिए प्लेस किया है, तो अभी तो हम विन में हैं। ओके, आई होप कि ये ट्रेड भी विन हो और हमारी थर्ड स्टेप कंपाउंडिंग भी जो है सक्सेसफुल रहे। ओके, तो अभी यहाँ पे जो है कुछ थर्टी वन सेकेंड्स बचे हुए हैं। ओके, ये candle भी थोड़ी सी स्कैरी है क्योंकि ओके ओके मत जाओ ऊपर मत जाओ, okay no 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 no, okay नीचे नीचे डाउन डाउन डाउन। तो अभी हम इस ट्रेड को भी देख लेते हैं। हमारी थर्ड स्टेप कंपाउंडिंग भी सक्सेसफुल रहनी चाहिए क्योंकि हम प्राइस एक्शन तो एक बढ़िया तरीके का फॉलो कर रहे हैं। अगर हम इसी प्राइस एक्शन से फॉलो को फॉलो करते रहे तो हम ज़रूर से ज़रूर हंड्रेड प्लस डॉलर बना लेंगे। Okay, four three two one, okay okay, तो हमारी जो है थर्ड स्टेप कंपाउंडिंग भी डन हो चुकी है। हमने जो है यहाँ पे अभी आप देख पा रहे होंगे मेरा लाइव बैलेंस यहाँ पे सिक्सटी फाइव डॉलर हो चुका है और हमारी जो है थर्ड स्टेप कंपाउंडिंग भी डन हो चुकी है। अब बची है हमारी लास्ट स्टेप, स्टेप कंपाउंडिंग, तो उसको भी जो है हमें पेशेंस के साथ प्लेस करना है, क्योंकि आप जानते होंगे जब इतने सारे कंपाउंडिंग्स मतलब इतने सारे compounding first stage, second stage, third stage इतने सारे पार करने के बाद अब फोर्थ पे आके अगर आप फेल्ड हो जाएं तो आपको कितना बुरा लगने वाला है। तो हम यहाँ पे जो है अपना काफ़ी सारा पेशेंस लेवल दिखाने वाले हैं और साथ ही साथ जो है हम यहाँ पे बहुत ही अच्छा और तगड़ा वाला प्राइस एक्शन फॉलो करने वाले हैं। ओके, तो यहाँ पे चलिए मैं पहले market को थोड़ा सा एनालाइज कर लेता हूँ।
ओके, तो हमें अभी जो है पेशेंस की थोड़ी ज़्यादा ज़रूरत पड़ने वाली है क्योंकि ये हमारी लास्ट स्टेप कंपाउंडिंग होने वाली है। तो यूरो जीबीपी ओटीसी का चार्ट ओपन कर लेते हैं, यहाँ पे भी कोई अपॉर्चुनिटी नहीं है। यूरो सीएचएफ का चार्ट ओपन कर लेते हैं। ओके, तो यहाँ पे मुझे एक लेवल दिखाई दे रहा है और ये बहुत ही तगड़ी अपॉर्चुनिटी होगी और इसे मैं मिस नहीं करना चाहूँगा। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले ट्रेड प्लेस कर लेता हूँ, देन आपको समझाऊंगा। ओके ओके, यहाँ पे हमारे पास एक और प्लस पॉइंट आ चुका है कि market में यहाँ पे इस candle के बाद गैप अप आ चुका है और गैप अप के बाद जो है मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हो जाता हूँ कि मैंने जिस डायरेक्शन में ट्रेड प्लेस की है, यानी कि अप डायरेक्शन में ट्रेड प्लेस की है, तो हमारी ये ट्रेड विन होगी ही होगी। और आपको नीचे एक लेवल दिखाई दे रहा होगा जो कि मैंने हॉरिजॉन्टल लाइन बनाई हुई है। उस लेवल से मैं ये समझ चुका था कि market यहाँ पे रिटेस्ट करने आई है और ये ग्रीन candle जो है ऊपर ही क्लोज हुई है। तो इससे मुझे ये समझ में आ चुका था कि market का रिटेस्ट भी कंप्लीट हो चुका है और अब market जिस डायरेक्शन में थी उस डायरेक्शन में वापस आना चाहती है। तो मैंने इस ग्रीन candle पे ट्रेड प्लेस की थी, प्लस यहाँ पे एक गैप अप आ गया, तो मैं थोड़ा और श्योर हो चुका हूँ कि ये ट्रेड हमारी हंड्रेड परसेंट विन करेगी ही करेगी। तो अभी आप देख रहे होंगे यहाँ पे कुछ, अ, सेवनटीन सेकेंड्स बचे हुए हैं हमारे पास। ओके, तो अभी तो फ़िलहाल हमारे डायरेक्शन में है ट्रेड। आई होप कि ये वाली कंपाउंडिंग, फोर्थ स्टेप कंपाउंडिंग होने वाली होगी हमारी ये, तो ये डन हो जाएगी। तो हमारा जो है ten dollar to hundred dollar target. Okay, two one. Okay, तो हमारी यहाँ पे जो है फोर्थ स्टेप कंपाउंडिंग भी डन हो चुकी है और हमने यहाँ पे जो है वन ट्वेंटी थ्री डॉलर्स यहाँ पे अपने बना लिए हैं। यानी कि हमने सिर्फ और सिर्फ टेन डॉलर से हंड्रेड डॉलर का टारगेट रखा था, यानी कि हंड्रेड प्लस डॉलर का टारगेट रखा था और हमने वो कंपाउंडिंग करके दिखाई है। तो अभी आपको समझ में आ चुका होगा कि आपको किस तरीके से कंपाउंडिंग करनी है। आप भी आ, कुछ इसी तरीके से लेवल्स निकालेंगे तो आपको इजीली समझ में आ जाएगा कि आपको किस तरीके से कंपाउंडिंग करनी है। और अगर आपको लेवल्स निकालने नहीं आते तो आप मेरे पिछले वीडियोस देख सकते हैं, कुछ पुराने वीडियोस देख सकते हैं जिनमें मैंने आपको लेवल्स निकालना बताया हुआ है। और साथ ही साथ आप अगर इस चैनल पे नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, आगे और आने वाली वीडियोस के लिए बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना। और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो प्लीज़ यार लाइक कर लेना। और साथ ही साथ अगर आप डेली श्योर शॉट चाहते हो, हंड्रेड परसेंट डेली श्योर शॉट चाहते हो, कंपाउंडिंग सेशन ज्वाइन करना चाहते हो, तो आप मेरे Telegram पे भी आ जाओ, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखना। जय हिंद, वंदे मातरम।